हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए CSPDCL की तरफ से recruitment लेके आ रहे हैं, यानी कि Chhattisgarh state power distribution company limited की तरफ से। यहाँ पे से एक साल की अप्रेंटिसशिप निकल के आ रही है, जिसके लिए civil, electrical, electronics, CSIT हर कोई अप्लाई कर सकता है। डिप्लोमा और डिग्री वाले दोनों ही एलिजिबल हैं, कोई एग्ज़ाम कोई फीस नहीं है, डायरेक्ट सिलेक्शन हो रहा है, ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी अप्लाई कर सकते हैं। तो एक बहुत अच्छा मौका है आप सबके लिए जो लोग इस पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड हैं। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इसका proper eligibility criteria, selection procedure, form को भरना कैसे है, इसकी लास्ट डेट, इसकी सारी जानकारी मैं आपको अपने इस वीडियो के थ्रू देने वाला हूँ। So friends, welcome to my channel civil engineering destination. For regular job updates चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमें सारे ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको सबका सीधा डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक सिविल इंजीनियर हैं और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो unacademy की तरफ से अपने नए बैच स्टार्ट हो गए हैं। फ्रॉम ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च से नए बैच स्टार्ट हैं, तो जो लोग चाहते हैं एनरोल कर सकते हैं। इसी के अलावा कल यानी कि ट्वेंटी सेवेंथ मार्च 2022 को सुबह के 11 बजे unacademy पे unacademy Combat है आप सबके लिए, जहां पे आप बहुत अच्छा मौका है, आप लोग यहाँ पे अपने मॉक टेस्ट देख सकते हो और अगर आपके यहाँ पे मार्क्स अच्छे आते हैं तो यहाँ पे आपको स्कॉलरशिप भी जीतने का मौका है। सबसे अच्छी बात यह है कि देखिए, जो gate 2022 में या फिर 23 में या फिर 24 में जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं या फिर जो आ चुके हैं उनको लेके यहाँ पे ये टेस्ट सीरीज़ बनाई जाती है। एक घंटे का मॉक टेस्ट चलता है, एकदम फ्री होता है। 20 क्वेश्चन करने होते हैं 60 मिनट्स में, एक क्वेश्चन के लिए 3 मिनट मिलता है। सेम गेट का ही पैटर्न होता है और हर एक टेस्ट के बाद उसका डिटेल वीडियो सॉल्यूशन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ऑल ओवर इंडिया कैंडिडेट्स यहाँ पे आके कंप्लीट करते हैं तो आपको एक बहुत अच्छा इन्वायरमेंट मिलता है जहाँ पे आपकी तैयारी हो जाती है और आपका इस समय लेवल क्या है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, ये चीज़ आपको अच्छे से पता चल जाती है। तो जो लोग चाहते हैं ज़रूर यहाँ पे इनरोल कर सकते हैं। इसे आप चाहे तो अपने मोबाइल ऐप में, अपने कंप्यूटर में, इवन आप चाहे तो क्रोम में भी इनरोल, क्रोम में भी क्रोम से भी इनरोल कर सकते हैं। आप सभी के लिए एक बहुत अच्छा मौका निकल के आ रहा है। किसी भी ब्रांच से बिलोंग करते हो, civil, mechanical, electrical, CSIT, सभी लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बाकी कल सुबह 11 बजे है। अगर आप लोग चाहते हैं यहाँ पे इनरोल करने के लिए तो मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं CED140। बाकी इसकी सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं recruitment के बारे में। So this is coming from Chhattisgarh state power distribution company limited, CSPDCL, एक स्टेट PSU है, या छत्तीसगढ़ की स्टेट PSU है। यहाँ पे से एक साल की अप्रेंटिसशिप निकल के आ रही है। ग्रेजुएट और टेक्निकल अप्रेंटिसशिप दोनों ही निकली हुई हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। पहले बात कर लेते हैं ग्रेजुएट अप्रेंटिस, यानी कि जो बीई बी टेक वालों के लिए है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए 43 वैकेंसी सबसे ज़्यादा है। सिविल के लिए थ्री वैकेंसी, सी एस के लिए एक और आई टी के लिए एक, कुल मिला के 48 वैकेंसी है। क्वालिफिकेशन मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से संबंधित में बी बी टेक स्नातक यानी कि ग्रेजुएट बी बी टेक होना कंपलसरी है। Salary nine thousand rupees per month रह, रहने वाली है। नेक्स्ट है डिप्लोमा अप्रेंटिस इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए 58 सबसे ज़्यादा वैकेंसी, इलेक्ट्रिकल के लिए 58, फिर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए एक, आ, सिविल के लिए दो वैकेंसी, सीएस के लिए एक और आईटी वालों के लिए एक वैकेंसी। कुल मिला के 63 वैकेंसी निकल के आ रही हैं। अपने ही डिसिप्लिन में डिप्लोमा यहाँ पे मांग लिया गया है, ठीक है। तो जो लोग चाहते हैं अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए इसकी कोई एग्ज़ाम, कोई फीस नहीं है, ठीक है। इसी के अलावा पिछले तीन साल में अगर आप यहाँ पे ग्रेजुएट हुए हैं तभी यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, इससे पहले वाले यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर एक साल का एक्सपीरियंस है या अगर पहले भी अप्रेंटिस कर चुके हैं तो यहाँ आप लोग एलिजिबल नहीं हैं। बट अगर अभी एकदम न्यूली फ्रेशली ग्रेजुएट है तो उस केस में आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसीजर डायरेक्ट यहाँ पे आपको शॉर्टलिस्ट कर लिया जाएगा। शॉर्टलिस्ट करने के बाद यहाँ पे आपको कॉल किया जाएगा। अगर आप लोग शॉर्टलिस्ट होते हैं तो यहाँ पे आपकी अप्रेंटिस लग जाएगी। अप्लाई करना कैसे है तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पे आपकी जो एम एच आर डी की जो नेट्स की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें आपका इनरोलमेंट होना चाहिए। फिर इसी के अलावा इसका एक ऑफलाइन फॉर्म है जो कि आप लोग मैं, मैं भी आपको दिखा दूंगा, वो आ, या फॉर्म देख सकते हो, ठीक है। इसका आपको प्रिंट आउट लेना है। इसी के अलावा अपने सारे डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स में आपकी टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, आपकी बी ई बी टेक की सारे सेमेस्टर की मार्कशीट यहाँ पे आपको इसमें अटेस्ट करनी है और इसको आपको भेज देना है, ठीक है। तो ऐसे यहाँ पे आपको अप्लाई करना है। जो लोग चाहते हैं ऐसे यहाँ पे as soon as possible enrol कर सकते हैं। थोड़ी इसकी और बात कर लेते हैं तो इसकी लास्ट डेट इक्कीस चार दो हज़ार बाईस रहने वाली है। तब तक यहाँ पे आपका फॉर्म पहुँच जाना चाहिए। और जो आपका लिफाफा जाएगा उसके ऊपर कुछ आपको इस पेज की थोड़ा आ, इसको प्रिंट आउट लेके इसको इसको कट कर लेना है और यहाँ पे आपका रेफरेंस नंबर वो यहाँ पे अटैच करना है। इसी के अलावा आपकी कैटेगरी जो भी है, फिर यहाँ पे आपकी ब्रांच, फिर आपके ईयर ऑफ पास आउट यहाँ पे आपको करके इस एड्रेस पे भेज देना है, नेम और सेंडर्स नेम में, ठीक है। ऐसे यहाँ पे आपको बाकायदा प्रॉपर अप्लाई करना है। तो जो लोग चाहते हैं यहाँ पे as soon as possible enrol कर सकते हैं। बाकी इसकी सा, इसकी सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। तो जो लोग चाहते हैं यहाँ पे as soon as possible apply कर दें। तो फिलहाल आज के लिए के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आता है चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। So thank you and God bless all of you.